Hi friends, welcome back to our YouTube channel Ecom Manvi. यदि आप मैन्युफैक्चर की तलाश में हैं, आपको मैन्युफैक्चरर नहीं मिल रहा है, तो ये वीडियो आज आपके लिए है। मैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने प्रोडक्ट लाइन के लिए, अपने प्रोडक्ट निच के लिए, जिसे आप Amazon या फिर Flipkart या Meesho के थ्रू सेल करना चाहते हैं, और आप manufacturer तक कैसे पहुंचें, सही manufacturer से आप कैसे माल अपना बनवाएं, तो उसको ढूंढने का क्या तरीका है और कौन सी स्ट्रेटजी इसमें काम आती है, पूरी की पूरी चीज़ें मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको शेयर करने जा रहा हूं। तो वीडियो को स्किप मत कीजिए, वीडियो को बिना रुके एंड तक देखिए। और आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल Ecom Manvi पर नए हैं तो दोस्तों हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, ये आपके लिए फ्री है। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। यदि आप वास्तव में एक सही manufacturer ढूंढना चाहते हैं तो manufacturer को ढूंढने से पहले आपको जो बातें हैं कुछ, वो आपको पहले अपने जहन में रखनी होंगी। वो बातें क्या हैं? वो बातें हैं कि आप कौन से प्रोडक्ट के लिए manufacturer ढूंढ रहे हो। आपके प्रोडक्ट के बारे में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए। प्रोडक्ट का कलर क्या है, प्रोडक्ट का वेट क्या है, प्रोडक्ट में कौन सा मटेरियल यूज होता है, ये सारी चीज़ें आप पहले से ही एक लिस्ट बना के अपने पास रेडी रख लीजिए। क्योंकि जब आप सप्लायर ढूंढेंगे, manufacturer ढूंढेंगे, तो जब भी आप उससे बात करेंगे, डीलिंग करेंगे, तो वो सारी चीज़ें आप उसके सामने रख सकें। तो प्रोडक्ट की, किस प्रोडक्ट में आप डील करना चाहते हैं, उस प्रोडक्ट के बारे में आपको सारी चीज़ें पहले से पता होना चाहिए, जैसे कि प्रोडक्ट में यूज होने वाला मटेरियल वगैरह वगैरह। यदि आप इंडिया में रहकर सेल करना चाहते हैं तो जो एक वेबसाइट है वो है इंडिया मार्ट। इंडिया मार्ट पर आपको बहुत सारे जो है मैन्युफैक्चर और सप्लायर मिल जाएंगे। यदि आप Amazon एफबीए के थ्रू अपने प्रोडक्ट देश के बाहर ग्लोबली सेल करना चाहते हैं तो आप चाइना की एक वेबसाइट है Alibaba, आप वहां पर जो है प्रोडक्ट ढूंढ सकते हैं। Alibaba तो ऐसी सर्विस भी प्रोवाइड करती है कि आप जिस देश में अपने जो प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं उस देश के वेयर हाउस में, Amazon के वेयर हाउस में डायरेक्ट जो है चाइना वाले वहाँ पर माल पहुँचा देते हैं आपका। और वो जो उस पर बारकोड स्टिकर वगैरह लगते हैं, आपके प्रोडक्ट की प्रोडक्ट की आईडी वगैरह, एस की जो भी डिटेल होती है वो सब आपसे मेल करवा लेते हैं और डायरेक्ट जो है जिस देश में आप सेल करना चाहते हैं वो डायरेक्ट वहाँ पर माल पहुँचा देते हैं। चाइना के जो सप्लायर हैं, manufacturer हैं, इतने एडवांस हो चुके हैं। यदि आप इंडिया में रहकर अपने प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं तो इंडिया मार्ट एक वेबसाइट है, वो आपके लिए सही है। और यदि आप चाइना से मंगाना चाहते हैं तो आप चाइना से भी प्रोडक्ट मंगा सकते हैं, यदि वो प्रोडक्ट इंडिया में बेटर क्वालिटी का अवेलेबल नहीं है तो। अब दोनों ही कंडीशन में चाहे आप इंडिया मार्ट से प्रोडक्ट मंगा लो या फिर आप Alibaba से प्रोडक्ट मंगा लो, कुछ बातें हैं जो टिप्स हैं वो मैं आपको यहाँ शेयर करना चाहता हूँ कि जब भी आप सप्लायर से बात करें या manufacturer से बात करें तो इंडिया मार्ट हो या Alibaba हो, वहाँ पर जो फेक सप्लायर बहुत सारे ऐड हो जाते हैं, तो उनसे बचने के लिए इन कंपनियों के अपने ट्रेड एज्योरेंस, Alibaba पे एक सर्विस होती है, ट्रेड एज्योरेंस के अंदर जो manufacturer या जो सप्लायर रजिस्टर्ड है तो आप उसी से कांटेक्ट कीजिए यदि आप फर्स्ट टाइम माल ले रहे हैं तो।
क्योंकि ट्रेड एज्योरेंस में क्या होता है, वो पेड वाले जो सेलर्स होते हैं, पेड वाले जो सप्लायर्स होते हैं और Alibaba के द्वारा वेरीफाइड जो manufacturer सप्लायर हैं उन्हीं को वो ट्रेड एज्योरेंस के अंदर डालते हैं। वहाँ पर आपकी पूरी गारंटी रहती है उनकी, Alibaba वालों की, कि आपका जो पैसा है वो डूबेगा नहीं यदि ट्रेड एज्योरेंस वाले सप्लायर से आप माल लेते हैं। तो एक तो वो वो चेक कर लीजिए। ऐसे ही दोस्तों अली ऐसे ही दोस्तों इंडिया मार्ट पर भी होता है। इंडिया मार्ट पर भी यदि आप फर्स्ट टाइम किसी सेलर से माल मंगा रहे हैं तो वहाँ पर जो इंडिया मार्ट के द्वारा जो अप्रूव्ड सेलर है, सप्लायर है, आप उसी से जो है पहली फर्स्ट टाइम में जो माल है वो मंगाइए, आप वो उनको चूज कीजिए। फिर एक तो आपको ये देखना है, दूसरी चीज़ आपको ये देखनी है कि वो जो सप्लायर है, वो जो manufacturer है, वो कितने सालों से वहाँ रजिस्टर्ड है, यानी कि उसको जो टाइम है वो कितने साल का बिजनेस करते हुए इन कंपनियों के ऊपर हो गया है। तो ज़्यादा टाइम वाले manufacturer हैं वो ज़्यादा बेटर रहेंगे। उसके बाद आपको उनकी रिव्यू चेक करने हैं कि जो हमसे पहले जो लोग उनसे ले चुके हैं उन्होंने वहाँ क्या रिव्यू डाले हुए हैं, क्या वो माल टाइम से देते हैं, quality ठीक ठाक है कि नहीं है। तो वो आपको रिव्यू और रेटिंग जो है वहाँ ज़रूर आपको पढ़नी चाहिए। उसके बाद आपको सेंड इंक्वायरी का बटन वहाँ आपको दबाना है और जब आप सेंड इंक्वायरी का बटन दबाएं तो आप जो है उनको कैसे मैसेज भेजेंगे, तो आप मैसेज उनको इस तरह से भेजना, आप जो है अपना थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन देना कि मैं फ़लाने फ़लाने शहर से या फ़लाने कंट्री से मैं बिलोंग करता हूँ और मेरा इस प्रोडक्ट लाइन में बिजनेस है और मैं अपना जो काम है वो online e commerce market place जैसे Amazon, Flipkart पर मैं प्रोडक्ट सेल करता हूँ। और यदि आप कई सालों से कर रहे हैं तो वो आप वहाँ डाल सकते हैं, या फिर आप बिगनर हैं, आप जो है जुड़ना चाह रहे हैं, स्टार्ट करना चाह रहे हैं अपना बिजनेस, तो वो आप वहाँ मेंशन कर सकते हैं और उनको आप बता सकते हैं कि मैं मेरा जो इंटरेस्ट है आपके इस प्रोडक्ट के ऊपर मेरा इंटरेस्ट है, तो इस प्रोडक्ट की जो प्राइसिंग है, एम ओ क्यूज़ है, मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी स्टार्टिंग में यदि मैं आपसे मंगाना चाहूँ तो मुझे कितने क्वांटिटी का ऑर्डर कम से कम देना होगा, और यदि मैं ज़्यादा क्वांटिटी ऑर्डर मंगाऊँ तो उसमें मैं क्या मेरे को विशेष डिस्काउंट छूट मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें आप जो है उस एक मैसेज टेम्पलेट जो आप सेंड इंक्वायरी का भेजोगे उसमें ये सारी चीज़ें आप लिखना। उसके बाद आप उनको जो सैंपल कॉपी है वो भी वहाँ आप मेंशन कर सकते हैं कि मुझे को क्या इसकी एक सैंपल कॉपी मिल सकती है। वो जो Alibaba वाले जो लोग, जो Alibaba वाले जो manufacturer हैं वो ये इस चीज़ को समझते हैं कि जो भी ऑनलाइन सेलर है तो वो बिना सैंपल किए, बिना सैंपल मंगाए माल ऑर्डर माल नहीं देगा, तो वो सैंपल आपको प्रोवाइड करा दे, करा देते हैं। और बहुत से manufacturer तो ऐसे हैं कि वो जो सैंपल का आपको चार्ज भी नहीं लगाते, बल्कि सैंपल के पैसे जब आप उन्हें ऑर्डर देंगे तो उसमें वो उसमें वो कैलकुलेट कर लेते हैं, लेकिन जो डिलीवरी का जो पैसा है, जो डिलीवरी आएगी वहाँ से, तो उसका पैसा आपको थोड़ा पे करना पड़ेगा। तो ये चीज़ आप देख लीजिए। सेम चीज़ इंडिया मार्ट के ऊपर है, आप वहाँ पे ये चीज़ें लिख सकते हैं और उनसे सैंपल की डिमांड कर सकते हैं। सैंपल को चेक करने के बाद, quality उसकी परखने के बाद, तब आप जो है उनको आप री ऑर्डर इन्वेंट्री का दें। यदि आप चाइना से मंगा रहे हैं माल Alibaba के थ्रू, तो वो आपसे शिपिंग के बारे में पूछेंगे। जो शिपिंग की भाषा में, यानी कि जो जब भी माल हम किसी दूसरे देश से मंगाते हैं अपने देश में, तो उसका जिस देश से माल आ रहा है तो वहाँ का जो कस्टम क्लियर होगा, और हमारे देश में जो माल आएगा तो फिर हमारे यहाँ का जो कस्टम क्लियरेंस है वो होता है। तो बहुत सारी कंपनियाँ हैं जो इन दोनों देशों के क्लियरेंस को करवाती हैं और जो यहाँ तक कि जो डिलीवरी भी है उसकी वो आपके डोर स्टेप तक करा के देती हैं। तो ऐसी कंपनियों को हम फ्रेट फॉरवर्डर बोलते हैं। तो फ्रेट फॉरवर्डर यदि आपके कांटेक्ट में नहीं है तो दिल्ली में बहुत सारे ऑफिस हैं फ्रेट फॉरवर्डर फ्रेट फॉरवर्डर के, जो चाइना वगैरह से और दूसरी कंट्रियों से माल वो मंगाते हैं। तो आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, उनका कांटेक्ट आप गूगल से निकाल सकते हैं, या फिर आप Alibaba के ऊपर भी फ्रेट फॉरवर्ड कंपनियां जो एजेंट हैं वो रजिस्टर्ड हैं, तो उनको भी आप यदि वो ट्रेड एश्योरेंस के अंतर्गत रजिस्टर्ड है तो आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं और उनका नंबर लेके और जो आपका manufacturer है उसको डिटेल आप दे सकते हैं, क्योंकि वो जो आपका manufacturer है वो यही बोलेगा कि जो फ्रेट फॉरवर्डर फॉरवर्डर है वो आपका होगा। यदि वो कराएंगे तो फिर वो उसका पैसा आपको जोड़ के आपको बता देंगे। बहुत सारे manufacturer होते हैं जो फ्रेट फॉरवर्डर फ्रेट फॉरवर्डर की सर्विस आपको प्रोवाइड कराते हैं और बहुत सारे ऐसे होते हैं जो नहीं कराते, वो आपको खुद ही अरेंज करना होगा। तो बेस्ट आपके लिए यही रहेगा, यदि आप Alibaba के थ्रू मंगा रहे हैं तो जो फ्रेट फॉरवर्डर है वो आप ट्रेड एश्योरेंस वाले Alibaba के ऊपर रजिस्टर्ड है उनके थ्रू आप मंगाइए। जब आपका ऑर्डर ज़्यादा क्वांटिटी में आए, जब फ्यूचर में आपका प्रोडक्ट सेट हो जाए, तो आप जो दिल्ली वाले जो फ्रेट फॉरवर्डर कंपनियां हैं उनको आप कांटेक्ट कर सकते हैं। फिर आप शिप के थ्रू जो कंटेनर पूरा एक आता है उसमें आप ज़्यादा क्वांटिटी में यदि माल मंगाते हैं तो कंटेनर आप मंगा सकते हैं, तो वो आपको सस्ता पड़ेगा। क्योंकि यदि आप कम क्वांटिटी में माल मंगाते हैं तो वो बाई एयर आता है, तो बाई एयर में जो चार्जेस हैं वो आपको महंगे पड़ते हैं। इसी तरीके से यदि आप इंडिया मार्ट के थ्रू मंगाते हैं तो इंडिया मार्ट में ये बेनिफिट आपको रहेगा इंडियन सेलर को जो इंडिया के अंदर ही बेचना चाहते हैं कि आपको जो जो डिलीवरी चार्जेस वगैरह है वो आपको बचेंगे, क्योंकि यदि आप अपने देश से मंगाएंगे तो डिलीवरी चार्ज कम लगेगा और जो शिपिंग टाइम है, जो चाइना से जो प्रोडक्ट आता है उसमें अमूमन लगभग महीने भर का टाइम लग जाता है, तो वो आपका टाइम है वो बच जाएगा। जो पैकेजिंग है जो पैकेजिंग है मैन्युफैक्चरर पैकेजिंग आपके ब्रांड की करानी है तो वो आप उनको बता दीजिए कि भाई मेरा जो प्रोडक्ट है उस पर जो ब्रांडिंग होगी वो मेरे मेरे नाम की, मेरे ट्रेडमार्क की जो ब्रांडिंग करा देना, तो उसका वो आप लोग से लोगो वगैरह भी मांगेंगे तो वो लोगो आप उन्हें प्रोवाइड कर सकते हैं।
ऐसे ही यदि आप पैकेजिंग पर भी चाहते हैं कि पैकेजिंग पर भी मेरी ब्रांड की पैकेजिंग हो तो वो भी आप उनका लोगो दे सकते हैं, तो वो उसका आपको सैंपल भी बना के देंगे, कस्टमाइज़ करके देंगे। यदि आपका पहले से लोगो है और यदि आपकी पहले से बनाई हुई पैकेजिंग है तो वो आप उन्हें प्रोवाइड करा सकते हैं, तो वो वो उसमें आपको दे देंगे। यदि आप प्रोडक्ट को चाइना से मंगा रहे हैं और पैकेजिंग भी उन्हीं से करा के मंगा रहे हैं तो फिर वो पैकेजिंग होने के बाद स्पेस ज़्यादा ज़्यादा घेरेगा, तो फिर उसमें आपको बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ेगी। यदि आप लूज में वहाँ से माल मंगा सकते हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा और जो ब्रांडिंग है वो आप अपने देश में करा लीजिए पैकेजिंग की। पैकेजिंग आप यहाँ अवेलेबल हैं, बहुत सारे सप्लायर जो पैकेजिंग अच्छी करके दे देते हैं। यदि आप लूज में माल मंगाएंगे, यदि आपका छोटा प्रोडक्ट है तो एक बॉक्स के अंदर हज़ार पाँच सौ पीस आ जाएंगे। यदि उसकी आप पैकेजिंग भी वहाँ से मंगाएंगे तो फिर उसके बॉक्सेस ज़्यादा बन जाएंगे, तो फिर आपको ज़्यादा कॉस्टली पड़ेगा। तो यदि आप Alibaba से मंगा रहे हैं तो कोशिश कीजिए लूज में मंगा लें और पैकेजिंग आप यहाँ डिजाइन कर लें। इसी तरीके से यदि इंडिया मार्ट से मंगा रहे हैं तो इंडिया मार्ट से यदि मैं यूपी में रहता हूँ और यदि मैं महाराष्ट्र से जो प्रोडक्ट मंगाऊंगा और महाराष्ट्र का जो मैन्युफैक्चरर है वो भी पैकेजिंग करके देगा तो फिर उसका भी स्पेस घेरेगा, तो वहाँ से भी डिलीवरी का डिलीवरी का जो चार्जेस बढ़ जाएगा मेरे ऊपर। तो कोशिश कीजिए यदि आप पैकेजिंग लोकली बनवा सकते हैं और प्रोडक्ट को वहाँ से लूज मंगा सकते हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा, तो आपकी पैकेजिंग भी डैमेज नहीं होगी ट्रांजिट में। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों, जब भी आप अपना manufacturer जो है वो ढूंढते हैं तो ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको इस video में बताई हैं, ये जब भी आप अपना manufacturer ढूंढें या अपना सप्लायर ढूंढें तो ये सारी चीज़ें आपको काम आएंगी। ये सारी चीज़ें आप नोट करके रख लीजिए। आपको video अच्छी लगी हो तो video को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। हम ई कॉमर्स और online business से संबंधित video अपने इस यूट्यूब चैनल पर लाते रहते हैं। यहाँ तक video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।